Okay, come on, start करें। नोटबुक्स ओपन करो सब लोग अपने अपने। सो लास्ट lecture में हम लोग ने क्या देखा था? इनकम फॉर्मूला देखा था, राइट? आया ना? तो I hope कि तुम लोग ने इनकम फॉर्मूला अच्छे से समझ लिया होगा या फिर याद लिया, याद रख लिया होगा। हाँ चलो, तो हम लोग इनकम फॉर्मूला देख रहे थे, राइट? आया ना? आ, तो इनकम फॉर्मूला में हम लोग ने देखा था कि कैसे करंट ईयर की इनकम मैटर करती है, बाकी पास्ट ईयर की रहने दो या फ्यूचर मतलब नेक्स्ट ईयर की रहने दो इनकम, वो हम लोग करंट ईयर के बैलेंस शीट में हम लोग कंसिडर करते नहीं है। हाँ या ना? या तो npo में चल रहा था, तो एक और क्वेश्चन दे दूं तुम लोग को एग्जाम्पल। होमवर्क मैंने इसलिए नहीं दिया क्योंकि मैं देने वाला था, जेन्युइनली देने वाला था, लेकिन बोला कि जाने दो, छोड़ दो। राम सर ने बोला कि मत दे होमवर्क, बच्चों को एंजॉय करने दे, तीन दिन छुट्टी दे रहा है तो अलग से मत उनकी, अलग से मजे मत ले उनके, एंजॉय करने दे। मैं बोला ठीक है। फिर मैंने इसके लिए मैंने तुम लोग के लिए होमवर्क सेंड नहीं किया। मेरे को आया था दो तीन लोगों का मैसेज आया था, किसका किसका आया था, दो तीन लोगों ने मैसेज किया था मेरे को कि सर होमवर्क वगैरह रहते ना, आया था। तो मैंने मैंने उनको रिप्लाई नहीं दिया पहली बात तो, क्योंकि मैं खुद घूम रहा था ना। <laughs> अरे नहीं दिया तो नहीं दिया, एंजॉय करो ना, समझ सोच समझ के ही नहीं दिया होगा ना। बाकी पढ़ाई तो की होगी तुम लोग ने, I hope पढ़ाई तो की होगी ना दो तीन दिन, कि नहीं सर बुक बंद करके हम लोग ने रख दी थी। चलो देखते हैं फिर एग्जाम्पल लिखो। Example, total tuition fees received in 23-24 rupees 9 lakh, out of which 70,000 70,000 is for 24-25 three thousand is of twenty twenty one, twenty twenty one, fifty thousand is of twenty two twenty three, outstanding of current year that is rupees 70,000. Calculate total tuition fee for 23-24. <clears throat> Come on, solve it out. Come on, tell me the answer. 8 lakh. Okay, सबको आया? Yes, you? Hello? नक्की? Everyone clear with this point? चलो अभी जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करते समय मैंने आप लोग को क्या बोला था कि हम लोग जब सॉल्व करने बैठेंगे सर तो हमारे पास दो चीजें रहेंगी। कितनी चीजें रहेंगी? दो चीजें। तो एक तो रहेगा आप लोग का, अ, रिसिप्शन पेमेंट अकाउंट आया ना, और एक रहेंगे adjustments. Is it clear? तो जैसे फाइनल अकाउंट में हम लोग के पास क्या था, ट्रायल बैलेंस था और adjustments थे, हाँ या ना? तो ट्रायल बैलेंस के कितने इफेक्ट्स थे? सिंगल इफेक्ट था कि डबल इफेक्ट था? सिंगल इफेक्ट था। तो वैसे रिसिप्शन पेमेंट्स के भी कितने इफेक्ट्स रहेंगे? सिंगल इफेक्ट ही रहेंगे। Is it clear? Sir final account में adjustments के कितने इफेक्ट्स थे? Adjustments के कितने इफेक्ट्स रहते थे फाइनल अकाउंट में? दो रहते थे ना, तो यहाँ पे भी कितने रहेंगे? दो ही रहेंगे। Is it clear? किसी को कोई डाउट है? पक्का? <clears throat> चलो तो बुक निकालो, बुकलेट निकालो अपना, पहला क्वेश्चन ओपन करो। दिन, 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 दिन।
Come on, pay attention over here everyone. Sidhu, 2 minutes. Following is the balance sheet and the receipts and payment account for Paul Hospital. Okay, Paul Hospital साठी तुम्हाला काय दिले त्यांनी? Balance sheet and receipt and payment account. अब ये जो बैलेंस शीट दी रहते हैं, <clears throat> ये बैलेंस शीट तुम लोग को दी रहती है ऑलरेडी। किसी किसी समय जब हम लोग ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में थे तो हम लोग को ये सम आता था 15 मार्क्स के लिए। कितने मार्क्स के लिए आता था? अभी तुम लोग को 12 मार्क्स के लिए आ रहा है ना ये सम, हम लोग को आता था 15 मार्क्स के लिए। तो हमारे सम में बैलेंस शीट नहीं दिया होती, दी नहीं होती थी, ये हम लोग को बनानी पड़ती थी। ये जो ओल्ड बैलेंस शीट है ना, ओल्ड बैलेंस शीट, इसका यूज क्या होता है मैं तुम लोग को बता रहा हूँ। इधर से क्या क्या, क्योंकि तुम लोग को कोई नहीं बताएगा। तुम लोग को, तुम लोग को पता है जो ओल्ड बैलेंस शीट दी रहती है तुम लोग का NPO में, ये क्यों दी रहती है, इसका क्या यूज है? एनीवन नोज? नहीं सर, हमको तो पता नहीं, हम लोग को तो कभी बताया नहीं ये सब चीजें। तो जब हम लोग ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में थे, यानी कि मैं खुद ही, तो ये जो बैलेंस शीट थी हम लोग को खुद को बनानी पड़ती थी। इनफैक्ट अभी भी सीए फाउंडेशन लेवल पे ये बैलेंस शीट खुद को बनानी पड़ती है। अब फाउंडेशन के बच्चों को पूछ लो, एग्जाम में ये सब 15 से 20 मार्क्स के लिए आता है, सॉरी 10 मार्क्स के लिए आता है, 10 15 20 इसका वेटेज आता ही है लेकिन एग्जाम में। लेकिन उस सम में मतलब समझो 10 मार्क का समय अपना, आपका 10 मार्क्स में आपको ओल्ड बैलेंस शीट बनानी है, फिर उसके बाद नया इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाना है, और फिर वापस से करंट ईयर की बैलेंस शीट बनानी है। तो ये तीन चीजें बनानी पड़ती है आपको। एक चीज तो अब यहाँ पे क्लियर है कि इन्होंने आपको ये ऑलरेडी दे के रखी है, तो ये बनानी है नहीं। तो एग्जाम में हम लोग को क्या बनाना है, खाली इनकम एंड एक्सपेंडिचर और बैलेंस शीट। तो अभी हम लोग क्या डिस्कस करें कि जो ओल्ड बैलेंस शीट है इसका यूज क्या होता है। क्या बोला मैंने, ये जो ओल्ड बैलेंस, क्योंकि <clears throat> चलो तुम लोग के जिधर भी तुम लोग पढ़ने जाते हो उधर तुम लोग को बताया नहीं गया होगा कि ये बैलेंस शीट का क्या यूज होता है। लेकिन जब मैंने अभी तुम लोग को मार्किंग करने बोला था, मार्किंग्स करने बोला था, राइट, तब तुम लोग ने ये ओल्ड बैलेंस शीट में आके कुछ मार्किंग किया? किया किसी ने? नहीं किया। मैं बता रहा हूं ना, नहीं किया होगा। अगर किया रहेगा तो अच्छी बात है, नहीं किया होगा तो बुरी बात है। क्योंकि वो, क्योंकि तुम लोग ने उसको जाके मार्किंग इसलिए नहीं किया क्योंकि तुम लोग को पता ही नहीं है कि उसमें आता क्या क्या है, वो है क्या क्या, उसका यूज क्या है।
Is it clear? पक्का? तो सबसे पहला जो यूज है उसका वो है यहाँ पे कैपिटल फंड। क्या है? Capital fund. जब हम इस साल की बैलेंस शीट बनेगी, इस साल की बैलेंस शीट बनेगी तो सबसे पहले तो बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड में कैपिटल जाएगा ना, वो कैपिटल कहाँ से लाएंगे? ओल्ड बैलेंस शीट का जो कैपिटल रहेगा वो अगले साल का बैलेंस शीट में दिखेगा। Is it clear? पक्का? चलो अभी यहाँ पे तुम लोग को कुछ चीजें दिख रही है आउटस्टैंडिंग के नाम पे दिख रही रहेगी। Sir outstanding salary, medicine bill unpaid, unpaid मतलब आउटस्टैंडिंग होता है ना, देना बाकी है। आउटस्टैंडिंग सन्ड्री एक्सपेंस, ये इसका क्या मतलब होता है? ये खर्चा है। ये क्या है? खर्चा है। ये खर्चा कौन सा वाला खर्चा है कि सर अभी भी देना बाकी है, मतलब ये लायबिलिटी है ना, ये क्या है तुम लोग की लायबिलिटी है। Is it clear? वैसे अभी असेट्स में आता हूं, असेट्स में आऊंगा तो मेरे को और भी चीजें दिख रही है मेरे को। सर सर ये आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन दिख रहा है चार्ज, इधर थोड़ा लाइन ऊपर नीचे हो गया है, ये इसका ये है, और ये इक्विपमेंट इधर से चालू हो रहा है, ठीक है, थोड़ा लाइन ऊपर नीचे हो गया है। तो इक्विपमेंट क्या होता है मेरे लिए? तो फिक्स असेट है ना, वो तो as it is balance sheet में जाएगा। चलो ठीक है, फर्नीचर असेट होता है, बिल्डिंग असेट होता है, कैश एंड बैंक असेट होता है, ठीक है। यहां तक बातें क्लियर है? किसी को कोई डाउट है? मतलब इनकम में क्या था, असेट्स में क्या था, मेरा एक ही चीज था जो इनकम आना बाकी था, आया ना, पर वो पिछले साल का इनकम है ना, यस और नो? यस। चलो तो ये मेरा असेट था, नॉर्मल करंट असेट जिसको बोलते हैं ना हम लोग, करंट असेट और करंट लायबिलिटी, वो था। अभी एक और चीज तुम लोग को ना हमेशा बताई गई है, देखना तुम, मेरे को कैसे पता है, देखो मैं तुम लोग को बताता हूँ कि ये जो चीजें रहती है, ये जो इधर चीजें रहती है ना, ये वाली to balance brought down, cash at bank and cash in hand, इसको इग्नोर करना होता है, ये इसका कुछ यूज नहीं होता। सिखाया गया ना, आया ना, ऐसा नहीं होता बच्चों, इसका यूज होता है, इसका यूज होता है यहाँ पे जब आपको बैलेंस शीट बनाने बोली गई रहती है ना, तब उसका यूज आता है। अभी आपको बैलेंस शीट बनाने नहीं बोली है, इसके लिए आप लोग को क्या बताया जाता है कि इसका यूज नहीं है। लेकिन जब आप फाउंडेशन लेवल पे जाओगे तो फाउंडेशन पे सिर्फ रिसिप्शन पेमेंट दिया रहता है, ओल्ड बैलेंस शीट भी खुद बनाना पड़ता है, ठीक है, तो तब उसका यूज होता है। जब आपको ओल्ड बैलेंस शीट प्रिपेयर करना होगा ना, तब वो जो balance brought down cash at bank and cash in ये रहता है आपका कैश इन हैंड, उसका यूज होता है। तो सर अभी इस समय हमारा कुछ यूज है क्या? तो अभी फिलहाल नहीं है हमारे इस समय यूज, क्योंकि हमारे पास old balance sheet already prepared है। Is it clear? पक्का तो समझ में आ रहा है ना, चीजें क्लियर हो रही है ना, कि तुम एटलीस्ट इतना तो पता रहना चाहिए कि तुम लोग को उसका यूज क्या है। हाँ पता है हम लोग को कि इग्नोर करना है उस चीज को, क्योंकि हमारे सब में उसका यूज नहीं है, लेकिन उसका कुछ तो यूज होगा तभी तो दिया है, तो यूज पता चल गया उसका क्या है अभी। तो अगली बार किसी ने भी अगर तुम लोग को पूछा, या फिर तुम्हारे जब फ्यूचर में बच्चे होंगे अगर कॉमर्स फील्ड में उतरे तो जब उनको आप NPO सिखाने बैठोगे डेफिनेटली याद रहेगा NPO, तुम लोग को भूलोगे नहीं लाइफ टाइम अभी NPO. तब उनको बताना ये चीज कि बाबा ये इसका यूज, तभी पता नहीं अभी तभी एजुकेशन सिस्टम कैसा रहेगा। पहली बात तो हम लोग जिंदा रहेंगे कि नहीं रहेंगे पता नहीं, पता चला कोरोना वायरस आया था, अभी कौन सा दूसरा वायरस आ गया, राइट। चलो सर स्टार्ट करें अभी, ओके चलो। टू सब्सक्रिप्शन, अब ये सब्सक्रिप्शन क्या होता है मैंने पहले बताया, पहले lecture में बताया सब्सक्रिप्शन क्या होता है। वेरी गुड, इनकम। इधर उन्होंने ये हिंट देके रखी है, ये हिंट आती नहीं है कभी कभी एग्जाम में, क्या इसको तो आप लोग फिर इग्नोर ही पकड़ के चलते हैं। क्या बोला था, इंक्लूडेड 400 फॉर प्रीवियस ईयर। तो प्रीवियस ईयर का देखो आउटस्टैंडिंग था ना, अभी पिछले साल का पैसा आना बाकी है तो इस साल आएगा ना, वो तो इस साल आया होगा तो इस साल का इनकम कंसिडर करूं क्या उसको? नहीं, वो भले इस साल पैसा आया है लेकिन अल्टीमेटली इनकम तो पिछले साल का ही है ना, तो माइनस होगा ना, एक ही एडजस्टमेंट था तो इतना डिफिकल्ट नहीं था। To sale of furniture book value rupees two thousand, ठीक है। अभी सेल ऑफ फर्नीचर हुआ है, कितने में बेचा है? हाँ जरा जोर से बोलो, 1500, ठीक है। फर्नीचर कितने का, अभी उन्होंने हिंट दिया है, देखो क्या बोला है, बुक वैल्यू कितना है उसका, 2000 है सर, उसकी एक्चुअल प्राइस 2000 थी, आप ऊपर पे जाके देखोगे नहीं तो ऊपर पूरा 70,000 का फर्नीचर दिया है, ओके। तो यहाँ पे प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ? हाँ लॉस हुआ है। क्या हुआ है? लॉस। तो ये लॉस किधर बुक करेंगे हम लोग सुप्रिया? एक्सपेंडिचर में आके 500 रुपए का सिर्फ आपको क्या बुक करना है, लॉस बुक करना है। ये एग्जाम क्वेश्चन है गाइस, हल्के में मत लो। तुम्हारे टेक्स्ट बुक में क्वेश्चन अलग है, तुम्हारे एग्जाम्स में क्वेश्चन अलग आते हैं। मैं तुम लोग को स्टार्टिंग से बता रहा हूँ, हम लोग को बोर्ड्स के लिए प्रिपेयर होना है। हम लोग को कोई अभी यूनिट टेस्ट नहीं बची तुम लोग की, कोई अभी सेमेस्टर नहीं बची, हम लोग के लिए अभी बोर्ड्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं सबको। Is it clear? तो ये क्या हो जाएगा सर, ये बुक वैल्यू कितना था मेरा, 2000 का था, आया ना। भले इनकम हुआ है लेकिन एक्सपेंस लॉस भी तो हुआ है ना, आया ना। तो ये सीधा अभी इसका ये हिडन एडजस्टमेंट है, ये तो ये चले जाएगा किधर से, 500 रुपए किधर जाएगा, एक्सपेंडिचर में जाएगा, आया ना। भले इनकम हुआ है 1500 का, लेकिन सर उसके सामने लॉस भी तो हुआ है, तो लॉस चले किधर जाएगा, एक्सपेंस। अगर प्रॉफिट होता तो इनकम में ही जाता। जैसे कि समझो कि 2000 की फर्नीचर आपने 2500 में बेची तो 500 रुपए का प्रॉफिट हुआ ना, तो 500 रुपए वो किधर दिखते हैं आपको, इनकम में दिखते हैं, profit on sale of assets. अभी यहाँ पे क्या होगा, loss on sale of assets हो जाएगा। Is it clear? चलो डोनेशन, डोनेशन, अभी डोनेशन देखो उन्होंने क्या बोला है, नीचे हिंट दिया है, हाँ कैपिटलाइज बोला है। उन्होंने क्या बोला है भाई, डोनेशन बोला है लेकिन नीचे कैपिटलाइज बोला है, तो कहां पे लेके जाएंगे इसको, नहीं, लायबिलिटी। कैपिटलाइज जब बोला रहेगा तो इसका मतलब ये नहीं आपको उसको जाके कैपिटल में ऐड करना है, आपको लायबिलिटी में दिखाना है, बैलेंस शीट में दिखेगा वो अमाउंट। अगर सिर्फ डोनेशन बोला होता, क्या बोला होता, सिर्फ डोनेशन, मतलब ना उन्होंने कोई स्पेसिफिक पर्पस बोला होता, ना उन्होंने कैपिटलाइज कर दो बोला होता, कुछ नहीं बोला होता, तो क्या करते, तो क्या करते, इनकम दिखाते। क्या करते हम लोग सर, इनकम दिखाते। Is it clear? यहाँ पे उन्होंने कैपिटलाइज बोला, इसके लिए हम लोग उसको किधर लिखने वाले हैं, लायबिलिटी में लिखेंगे। Is it clear? चलो, life time membership fee, life membership fee कहाँ जाएगा बताओ? लाइफ टाइम मेंबरशिप फी बताओ बताओ बताओ। हाँ, कुछ इंफॉर्मेशन दी है उधर उन्होंने? हाँ, अभी दो तरीके की चीजें होती है देखो, एक होता है तुम लोग का लाइफ मेंबरशिप फी और एक आता है तुम लोग का एंट्रेंस फी। ये दो तरीके के ऐसे फी है ना जो एडजस्टमेंट के ऊपर डिपेंड करते हैं। किसके ऊपर डिपेंड करते हैं? एडजस्टमेंट। अभी जैसे कि यहाँ पे एडजस्टमेंट थी ऑलरेडी, क्या थी? 50% of life membership fee should be capitalise, ठीक है। तो इसको पहले तो इनकम अज्यूम करके चलने का कि इनकम में डाल रहे हैं। अगर एडजस्टमेंट आती है, क्या आती है, एडजस्टमेंट आती है, तो उसका जो भी एडजस्टमेंट रहेगा वो एडजस्टमेंट पास करने का। अगर बोला रहता 100% कैपिटलाइज कर दो तो इनकम में आएगा ही नहीं कुछ। अगर बोला होता कि 100% क्या कर दो, कैपिटलाइज कर दो, तो इनकम में क्या आता, जीरो आया ना, बराबर। अभी यहाँ पे उन्होंने बोला है 50% कैपिटलाइज करो, कितना परसेंट कैपिटलाइज करो, तो 50% किधर बचेगा भाई, 3000 है तो 3000 में से 50% कितना होता है, क्या 1500 होता है। कितना होता है, 1500। तो 1500 इनकम में दिखेगा और 1500 लायबिलिटी में दिखेगा। Is it clear? चलो, visit fee, miscellaneous receipts, sale on old newspaper, buy medicine. अभी पेमेंट्स हो रही है, यहाँ पे गलती से असेट्स लिख दिया तो पेमेंट्स है, ठीक है। तो अभी क्या हो गया यहाँ पे, buy medicine included previous year outstanding, ठीक है। अभी मेडिसिन, अभी हॉस्पिटल है बोले तो मेडिसिन तो अभी उनका खर्चा क्या होगा, मेडिसिन लाना, सलाइंस लाना, वो सब फार्मास्यूटिकल जो इक्विपमेंट्स होते हैं उसमें ही खर्चा होगा ना उनका, आया ना। दारू की बोतल लेके तो नहीं जाएंगे वो लोग, जाएंगे क्या, नहीं जाएंगे। तो मेडिसिन खरीदे, कितने के खरीदे सर, फाइव थाउजेंड के खरीदे, आया ना? तो जो फाइव थाउजेंड के मेडिसिन परचेस किए हैं उन्होंने, लेकिन उसमें उन्होंने एक और चीज नीचे लिख के दी, इंक्लूडेड प्रीवियस ईयर आउटस्टैंडिंग। तो देखो इधर मैंने बोला था ना जैसे कि चीजें ऊपर थोड़ी सी आउटस्टैंडिंग वगैरह ऊपर लिखा रहता है, ये कभी कभी ना जो ब्रैकेट में मैंने हिंट दी है ना, ये दी नहीं रहती एग्जाम के टाइम पे, तो आपको बैलेंस शीट पढ़ना पड़ता है कि देखना पड़ता है। हाँ मेडिसिन के जो बिल थे ना वो नौ सौ रुपए आउटस्टैंडिंग के पेंडिंग थे अभी भी देना। तो इस साल अगर पांच हजार दिए हैं, इस साल अगर मैंने पांच हजार की पेमेंट, एकदम सिंपल लॉजिक बता रहा हूँ देखो, देखो दिमाग में जा रहा है क्या, किसी को तुम्हें नौ सौ रुपए देने बाकी थे, किसी को तुम्हें नौ सौ रुपए देने बाकी थे, ठीक है, मतलब तुम लोग एक ऐसा एग्जाम्पल पकड़ लो की तुम्ही गेला एक शॉपमध्ये, किराणा मालाचं दुकान असतं माहितीये, <clears throat> दुकानात गेलाय, तिथे तुमची ऑलरेडी लायबिलिटी आहे नऊशे रुपयाची। किती रुपयाची लायबिलिटी आहे? नऊशे रुपयाची ऑलरेडी काय लायबिलिटी आहे। मग परत तुम्ही गेला, उद्या परत गेला, ओके, कल तुम वापिस गए, वापिस जाने के बाद तुम लोग ने मस्त पैकी शॉपिंग वगैरह की, पूरा महीने भर का राशन लिया, और आपने उन्हें पांच हजार का क्या किया है, पेमेंट किया। आपने पेमेंट कितना किया? पांच हजार का पेमेंट किया। टोटल, टोटल आपने कितना पेमेंट किया? पांच हजार का। तो अभी जब आप सेकेंड डे पे गए थे, ये फर्स्ट डे पे था ना, जब आप सेकेंड डे पे गए थे तो आपने कितने की शॉपिंग की, कितने की शॉपिंग की? तो यही यहाँ पे अप्लाई होता है। तो आपने क्या किया सर, मैंने जितना पेमेंट किया है उसमें से मैंने पिछला माइनस कर दिया, क्योंकि तो पिछले कल का था ना, वो आज का थोड़ी ना है। आज कितना खर्चा किया मैंने? फोर थाउजेंड। तो वैसे ही साल का भी होता है, वो पिछले साल का नौ सौ रुपये बाकी था ना, इस साल कितना खर्चा किया मैंने? पांच हजार दिया है पूरा पेमेंट, लेकिन उसमें से नौ सौ रुपये पिछले साल के थे, तो इस साल के कितने थे? समझा? कुछ आया दिमाग में? वेरी गुड, ठीक है। तो एडजस्टमेंट है इसके ऊपर पिछले साल का। Okay, salary same situation, five thousand two hundred की सैलरी तुमने पे की है, लेकिन पिछले साल की आउटस्टैंडिंग थी ना, आउटस्टैंडिंग सैलरी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो कोई मुझे बताएगा इस साल की सैलरी कितनी होगी? सिर्फ इस साल की सैलरी कितनी होगी भाई? वापिस से, वापिस से आ जाओ, एग्जाम पे आओ, एग्जाम्पल पे आओ, एग्जाम्पल पे आओ। ये मैं हूं, ठीक है गाइस, यहाँ पे ध्यान दो, ये मैं हूं, ये दो मिनट यहाँ पे ध्यान दो प्लीज, दो मिनट यहाँ पे ध्यान दो। मैं, मैं वापस से मैं शॉपकीपर के पास से जाता हूँ ताकि तुम, ये शॉपकीपर है, शॉपकीपर को तुम्हें ऑलरेडी डेढ़ हजार रुपए देना बाकी था, ठीक है, कितना देना बाकी था? डेढ़ हजार रुपए देना बाकी था। आपने उसको इस साल पांच सौ, पांच हजार दो सौ दिए कि पांच सौ दिए? पांच हजार दो सौ दिए मैंने, कितने दिए? पांच हजार दो सौ दिए, ठीक है, पूरा सब मिला के इंक्लूडेड है, आया ना? तो आप मुझे एक बात बताओ कि सर करंट ईयर का कितना होगा? हाँ, इतनी सिंपल सी बात थी, 3000 क्लियर है, ध्यान दो। चलो आगे बढ़ते हैं। तो इसके ऊपर भी एडजस्टमेंट है पिछले साल का, आया ना। टैक्सेस कहां पे जाएगा? एक्सपेंडिचर। सन्ड्री एक्सपेंस क्या बोला है देखो उन्होंने, कभी का ये 18-19 का बोला है, अपना ईयर क्या चल रहा है, नाइनटीन नाइनटीन ट्वेंटी चल रहा है ना, तो चलो ये तो पिछले साल का है ना 150, लेकिन तो माइनस हो जाएगा, जीरो आ जाएगा, इसकी फिगर नहीं दिखेगी आप लोग की, ठीक है। Insurance expense, stationery expense, electricity bill expense, और ये किधर जाएगा? Is it clear? 50% life time membership fee should be capitalise, तो ये कैपिटलाइज हो जाएगा, इसके ऊपर एडजस्टमेंट है, आया ना। आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन, अब ये करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग है, आया ना, ये क्या है, करंट ईयर का है। तो अभी जरा मैं आप लोग को बताता हूँ, आप लोग का अभी सीधे आप लोग के पास देखो करंट ईयर आउटस्टैंडिंग कितना, करंट ईयर सब्सक्रिप्शन कितना आया था, टोटल रिसीव्ड कितना था, हाँ सर करंट ईयर का सब्सक्रिप्शन है मेरा 9000, बराबर। करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग क्या करते हैं हम लोग, करंट ईयर का सर आउटस्टैंडिंग होगा तो वो हो जाएगा मेरा ऐड, तो करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग मैंने ऐड कर दिया 2000 रुपए, आया ना, बराबर। और ऊपर उन्होंने कुछ तो बोला था, आप ओल्ड बैलेंस शीट देखोगे ना तो इधर दिखेगा, देखो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन कितना है, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन मतलब पिछले साल का देना बाकी, आना बाकी था ना, वो इस साल आया होगा तो माइनस करना पड़ेगा ना। Outstanding of previous year received in current year कितना था बाबा, 400 रुपए था, तो एक्चुअल कितना आया अभी इस साल का खाली, ये हो गया तुम लोग का वर्किंग नोट 1। बस कितना सिंपल था देखो, समझा? तो वर्किंग नोट 1 हो गया ये तुम लोग का, तो सब्सक्रिप्शन खत्म, ठीक है। तो अभी आउटस्टैंडिंग है ना, इसके इफेक्ट्स तो बताओ मुझे। आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन इनकम होता है, एक तो मैंने वर्किंग नोट में इफेक्ट डाला, दूसरा इफेक्ट आ जाएगा, पैसा आना बाकी है ना, तो जो पैसा आना बाकी होता है वो क्या होता है मेरे लिए, असेट होता है। वो क्या होता है मेरे लिए, असेट होता है। तो एक जाता है तुम्हारा इनकम में और एक जाता है तुम्हारा असेट में। Is it clear? Depreciate building by 10% and equipment by rupees 1200, आया ना, क्लियर है ये बात भी। Outstanding salary of rupees 800, salary outstanding कितने की है, 800 के। तो चलो सैलरी को जाके टिक कर दो, सैलरी के ऊपर बहुत एडजस्टमेंट है फिर तो, ठीक है।
ओके, तो इसका इफेक्ट कहाँ कहाँ पे जाएगा सर? एक तो सैलरी में ऐड करना पड़ेगा, आया ना, और दूसरा कहाँ पे जाएगा? लायबिलिटी में जाएगा। और प्रीपेड टैक्सेस कितने हैं? हंड्रेड, तो टैक्सेस से कम करना पड़ेगा, टैक्सेस से माइनस करो, और प्रीपेड है, एक्सपेंस पहले से करके रखा है तो कहाँ पे जाएगा? Is it clear? Prepare क्या करने बोला? Income and expenditure account for the year ended thirty first March two thousand twenty. अच्छा, इधर सिर्फ अभी एक और चीज हमेशा याद रखना, क्वेश्चन ने जितना बोला है उतना ही बनाना। क्वेश्चन ने क्या बनाने बोला है? बैलेंस शीट मांगी है, नहीं बनाने की। क्यों इन्हें अभी तुम लोग का सवाल गिरा रहेगा ना कि सर बैलेंस शीट क्यों नहीं बनाने बोलिए, क्योंकि इन्होंने इनकम एंड एक्सपेंडिचर पे इतने फॉर्मूलाज डाल दिए ना कि तुम लोग की हालत खराब होने वाली है। अभी आप अगर इनकम एंड एक्सपेंडिचर देखोगे ना तो बहुत बड़ा बनने वाला है। तो बनाना चालू करें, मेरे साथ रहोगे ना? चलो बुक्स ओपन करो, नोटबुक निकालो, लाइंस मारो तुम लोग। मेरे तो क्या है, मेरे तो ऑलरेडी रेडीमेड चीजें है मेरे पास। हाँ चलो स्टार्ट करें। सबसे पहले एक्सपेंस से चालू करें। Guys pay attention everyone, pay attention everyone. Specimen हमेशा जैसा अपना फाइनल अकाउंट का स्पेसिमेन था वैसे ही स्पेसिमेन रखना है हम लोग को, कुछ ज्यादा चेंजेस नहीं करने हमें। ओके, स्टार्ट आया ना? ओके, शैल आई स्टार्ट? चलो सबसे पहले मेडिसिन। अभी देखो हम लोग जब बनाते हैं, बोलने के लिए हम लोग बोलते हैं income and expenditure account, right? लेकिन बनाते समय सबसे पहले एक्सपेंडिचर और फिर इनकम। Is it clear? पक्का? तो स्टार्ट करते हैं एक्सपेंडिचर के साथ। तो सबसे पहले तो क्या है, बाय, तो यहाँ पे आके क्या हो जाएगा, वो टू मेडिसिन होगा। क्या होगा? टू मेडिसिन, ठीक है। कितना खर्चा किया है बाबा? फाइव थाउजेंड का यह खर्चा किया है सर आपने। कितना किया है? फाइव थाउजेंड। लेकिन पे अटेंशन, फाइव थाउजेंड पूरा इस साल का था क्या? नहीं था। क्यों सर? पिछले बैलेंस शीट में मेरे को अनपेड मेडिसिन के बिल्स दिख रहे हैं, आया ना, दिख रहे हैं ना पिछले बैलेंस शीट में, तो माइनस करना पड़ेगा क्योंकि पिछले साल का देना बाकी था। तो less paid for eighteen nineteen, less paid for eighteen nineteen कितना पापा? नाइन हंड्रेड, राइट? सो बच्चे कितने? वेरी गुड, फोर थाउजेंड वन हंड्रेड। आगे बढ़े, फिर क्या दिख रहा है सर मुझे? मेडिसिन के बाद क्या आ रहा है? सैलरीज। सैलरीज आएगा ना, क्या आएगा? टू सैलरी। इनर कॉलम में कितना पे किया है मैंने? फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड। लेकिन सर पिछले बैलेंस शीट में भी मेरे को कुछ तो दिख रहा था, आउटस्टैंडिंग सैलरी, मतलब पिछले साल का देना बाकी था, तो इस साल दिया होगा ना वो, तो कर लेस करना पड़ेगा, लेस पेड फॉर एटीन नाइनटीन। कितना पे किया है गाइस? फिफ्टीन हंड्रेड। और सर नीचे भी कुछ तो था, एक और एक और एडजस्टमेंट थी, outstanding salary of current year, current year की भी तो देनी बाकी थी, आया ना, तो यहाँ पे अभी करंट ईयर की ऐड करनी पड़ेगी। So add outstanding salary of nineteen twenty, कितना है बाबा? एट हंड्रेड। तो चलो आउटर कॉलम में फिगर्स कितना आ रहा है?
4500 एवरीवन पक्का? चलो आगे बढ़ते, ये हो गए। फिर है सर बाय टैक्सेस, तो यहाँ पे आएगा टू टैक्सेस इनर कॉलम में, क्योंकि एडजस्टमेंट है उसके ऊपर। टू टैक्सेस कितना है बाबा, टैक्सेस कितने पे किया है? 720। कितने है? 720। सो प्रीपेड है ना, लेस प्रीपेड कितने गाइस? तो आउटर कॉलम में 620 आएगा खाली, आया ना। चलो आगे बढ़ते हैं, फिर देखते हैं क्या लिखा है उन्होंने। सर सन्ड्री एक्सपेंस है तो लिख दो sundry expense, to sundry expense, to sundry expense. Sundry expense कितना है बाबा? 150। सर लेकिन पिछले साल का भी तो था कुछ, तो बैलेंस शीट में दिख रहा था सुंदरी एक्सपेंस आउटस्टैंडिंग, आया ना। तो जो 150 पे किया है आपने वो तो पूरा पिछले साल का ही है, तो यहाँ पे लेस हो जाएगा, लेस आउटस्टैंडिंग ऑफ 18 19, बचा कितना आउटर कॉलम में? 0। सर इंश्योरेंस आएगा, आएगा कितना? 5000। बाप रे, ऐसा कौन सा इंश्योरेंस ले रहे थे लोग। फिर इलेक्ट्रिक स्टेशनरी आएगा, कहीं स्टेशनरी आएगा, वेरी गुड, कितना? 2000। फिर आता है आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल आएगा 6000। कुछ ज्यादा ही लाइट बिल यूज कर रहे हैं लोग। चलो तो मेरी पेमेंट साइड्स खत्म हो गई, हो गई क्या खत्म? फिर आते हैं अभी मेन चीज पे, सब्सक्रिप्शन। हाँ, सब्सक्रिप्शन का पहले तो टोटल अमाउंट कितनी है पहले वो बताओ। बाय सब्सक्रिप्शन इनर कॉलम में कितना आया बाबा? उसमें से पिछले साल का कितना था सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग, पिछले साल भी दिख रहा है ना, आया ना? तो पिछले साल का कितना था, तो लेस करना पड़ेगा ना, लेस आउटस्टैंडिंग ऑफ 18 19 आया ना। और करंट ईयर का कुछ आउटस्टैंडिंग था, था या नहीं था? किधर दिख रहा है?
Adjustment two thousand.
वेरी गुड, कितना है? तो ऐड करना पड़ेगा ना, ऐड आउटस्टैंडिंग ऑफ 1920, आउटर कॉलम में कितना दिख रहा है? 10,600। Is it clear everyone? चलो नेक्स्ट, रुको, मैं जिंदगी में कुछ ज्यादा ही आगे आ गया। Sir to sale of furniture, sale of furniture, अभी यहाँ पे एक्सपेंस हुआ है ना, लेकिन तो लॉस ऑन फर, अभी क्या हुआ है देखो सर, आपने सेल किया, सेल करने के बाद आपको पैसा कितना आया है, 1500 आया है, ठीक है, लेकिन एक्चुअल उसकी वैल्यू कितनी थी, 2000, तो आपने घाटे में जाके बेचा है उसको, तो आपको क्या हुआ है, लॉस हुआ है। क्या हुआ है, लॉस। तो लॉस हम लोग बुक करेंगे एक्सपेंडिचर में, तो एक्सपेंडिचर के साइड में आ जाता हूं मैं यहाँ पे, loss on sale of asset कितना, 500। डोनेशन उन्होंने क्या बोला है, कैपिटलाइज करना है, तो आएगा इनकम में गाइस, आएगा क्या, नहीं आएगा। लाइफ टाइम मेंबरशिप फी आएगा, आएगा। क्यों आएगा सर, क्योंकि उन्होंने स्पेसिफाई किया है कि 50% ही कैपिटलाइज करना है और बाकी का 50% किधर रखना है, इनकम में रखेंगे ना सर, अभी बचा क्या तो इनकम में रखेंगे। कितना आया है बाबा पैसा, 3000 लेस 50% कैपिटलाइज, तो 1500 हो जाएगा ये। आउटर कॉलम में भी 1500 दिखेगा, हाँ या ना? हाँ। विजिट फी आएगा, आएगा ना? जोर से भी नहीं बोलते क्या, हरामी लोग हो तुम लोग, छे। मिसलेनियस रिसिप्ट्स यस आएगा, और सेल ऑफ ओल्ड न्यूज़पेपर आएगा, कितना है, 500। Is it clear everyone, done with this? क्या आ रहा है, किसने सॉल्व किया? डेफिसिट आ रहा है मेरे ख्याल से, सरप्लस नहीं आएगा, डेफिसिट आ रहा है ना, क्योंकि देख, देख सकते हो कि क्योंकि एक्सपेंस साइड के अमाउंट्स बड़े बड़े हैं और ज्यादा है, आया ना? तो चलो देखो उसकी टोटल मारो, देखो बैलेंस कितना आ रहा है, डेफिसिट कितना आ रहा है हम लोग का। हाँ कौन सी एडजस्टमेंट रह गई? ओहो डेप्रिसिएशन रह गया, sorry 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 sorry.
चलो pay attention sir, 50% life time membership fee का एडजस्टमेंट हो गया, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन का एडजस्टमेंट हो गया, डेप्रिसिएट लैंड एंड बिल्डिंग आएगा ना, तो चलो डेप्रिसिएट करो। लैंड एंड बिल्डिंग बोला, सॉरी बिल्डिंग बोला ना 10%, कितना है बिल्डिंग? हाँ बिल्डिंग 70,000 है, तो डेप्रिसिएट टेन, टेन परसेंट तो 7,000 हो जाएगा ना। और दूसरा किसके ऊपर है? इक्विपमेंट के ऊपर है, तो इक्विपमेंट्स कितने थे बाबा? 1200 के, उन्होंने सीधा सीधा बोला कि 1200 रुपए डेप्रिसिएट करना है, आया ना, तो 1200 हो गए। आउटस्टैंडिंग सैलरी के एडजस्टमेंट हो गई, प्रीपेड टैक्सेस की भी एडजस्टमेंट हो गई है, तो चलो आउटर कॉलम में आ जाएगा इधर 8200 बराबर। तो अभी टोटल मारता हूं इसका मैं, तो डेबिट साइड की टोटल आ रही है मेरे 30,920। सुप्रिया डेफिशिएट आ रहा है मेरा 13,320। सुप्रिया सिद्धू गुड। तो एग्जाम में ये सॉल्व करने के आपको मिलेंगे पूरे के पूरे पूरे के पूरे 10 मार्क्स, ठीक है। तो अभी आप लोग लिख लो फटाफट फटाफट, जिनका पेंडिंग है वो लोग। हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा, तो एक टेक्स्ट बुक का छोटा सा क्वेश्चन देखते हैं आज, वो होमवर्क में आप करके आना, ठीक है। छोटू सा ये, ज़्यादा ऐसा कोई इंपॉर्टेंट बड़ा वाला क्वेश्चन नहीं, क्वेश्चन नहीं है ले रहा हूँ मैं, तो फटाक से आप थोड़े बेसिक चीज़ें समझ में आ जाएगी एक्स्ट्रा, और कुछ नहीं है। चलो स्टार्ट करें। From the following receipts and payment account and the additional information prepare income and expenditure account for the year ended 31st March 2019 and the balance sheet as on that date. चलो ठीक है, स्टार्ट करते हैं। तो बैलेंस ब्रॉट डाउन इसका क्या यूज होता है? ओल्ड बैलेंस शीट बनाने के लिए, ठीक है। तो अभी देखते हैं आगे ओल्ड बैलेंस शीट बनानी है कि नहीं बनानी है। तो ओल्ड बैलेंस शीट कब बनानी पड़ती है? जब आपको कैपिटल फंड नहीं दिया होता है, मतलब पूरे क्वेश्चन में बताया ही नहीं है कि कैपिटल कितना है। तो आगे देखते हैं कैपिटल फंड दिया होगा तो ओल्ड बैलेंस शीट बनाने की जरूरत नहीं है, अगर दिया नहीं होगा तो बनाना पड़ेगा ओल्ड बैलेंस शीट, ठीक है। देखते हैं आगे चलो। तो सब्सक्रिप्शन कहा जाता है गाइस, बोलो जोर से। डोनेशन। अभी देखो इन्होंने क्या बोला है, डोनेशन। यहाँ पे उन्होंने सीधा सीधा लिखा है कौन सा वाला डोनेशन है ये, तो किधर जाएगा? Income, entrance fee income, interest, salary printing and stationery, commission, rent, electricity charges, furniture, very good, purchase of assets है, ठीक है। Outstanding rent was rupees two hundred, ये रेंट क्या है, आउटस्टैंडिंग है, तो इधर इफेक्ट गिरेगा। क्या करोगे इसके इफेक्ट्स, रेंट में ऐड करेंगे और दूसरा इफेक्ट कहाँ जाएगा, liability, very good. Subscription include nine thousand as subscription received in advance, ठीक है, and subscription outstanding for current year was rupees five hundred. अब यहाँ पे दो चीजें दी है, क्या बोला है, कौन बताएगा मुझे? सर बोला गया है कि subscription includes one thousand as subscription received in advance and subscription outstanding for current year was rupees five hundred. इसका क्या मतलब होता है सर? अगले साल का सब्सक्रिप्शन दिया है एक हजार रुपए, ये जो एक हजार रुपए है ना, ये अगले साल का जो उसमें इंक्लूडेड है, तो टोटल कितना है सब्सक्रिप्शन फाइव थाउजेंड आया, तो फाइव थाउजेंड में से ना, फाइव थाउजेंड में से ना सर, ये फाइव थाउजेंड है ना, ये इसमें से माइनस करना पड़ेगा ना अगले साल का, आया ना, बचा कितना फोर थाउजेंड। लेकिन उन्होंने बोला कि सर करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग भी है, तो करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग क्या करेंगे हम लोग, तो ये हो जाएगा four thousand. Is it clear? पक्का? तो एक्चुअल सब्सक्रिप्शन कितना है करंट ईयर का? Very good, very good, is it clear? चलो अभी जो एडवांस में दिया है ना किसी ने तो पैसा, अभी इसके इफेक्ट्स भी तो जाएंगे ना, ये तो हो गया इन एक होगा सर, ये जो हजार रुपए सब्सक्रिप्शन में ऐड होगा, नहीं सॉरी लेस होगा, उल्टा बोल दिया मैंने सर। ये जो हजार रुपए आपके, ये हजार रुपए, इसके दो इफेक्ट्स लिखता हूँ यहाँ पे, एक तो सब्सक्रिप्शन में से लेस होगा और दूसरा इफेक्ट कहा जाएगा, किसी ने तो आपको एडवांस में पैसा दे के रखा है, लायबिलिटी में जाएगा, किधर जाएगा, लायबिलिटी। जिस किसी समझो ना, आप इमेजिन करो ना, किसी ने तो आपको पैसा दे के रखा है लेकिन अभी तक उस, उसकी आप, आपने उसको उसकी सर्विस दी नहीं है, तो कर्जा है ना आपके लिए। सेट ऑफ कब होगा, जब आपने उसको सर्विस दे दिया। अभी मैंने आपको बोला, आप समझो कि आप लोग ना इंजीनियर्स हो, नहीं आप लोग सीए बन गए, आप लोग सब लोग सीए बन गए, अभी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में हो ना तुम शेमड़े लोग सब लोग, फ्यूचर में जाके तुम लोग सीए बन गए समझ लो, ठीक है। मैंने आप लोग को बोला, मैंने मेरा आईटीआर फाइल करना था, क्या एक इनकम टैक्स रिटर्न करके कोई कॉन्सेप्ट होता है, फाइलिंग होता है, वो फाइल करना था। तो आपने बोला तीन हजार रुपया लगेगा सर, मैं भर देगा लेकिन तीन हजार रुपये फी लेगा। तो मैं बोला ठीक है मैं पेमेंट कर देता हूँ, तीन हजार रुपये आपको मैंने पे कर दिया जगह पे। काम किया आप लोग ने, सर्विस प्रोवाइड की, तो आप पे वो बर्डन रहेगा ना, चाहे Vinayak sir ने तीन हजार रुपए देके रखा है, उनका काम नहीं किया अभी तक, आया ना।
समझ रहा है? तो वो बर्डन है ना आप पे कि किसी ने तो पैसा दे के रखा है लेकिन अभी तक मैंने उसको सर्विस नहीं दी है उस चीज की, तो इसके लिए हम लोग उसको किधर लायबिलिटी में कंसिडर करते हैं कि भाई पैसा तो मिला है लेकिन उसकी सर्विस नहीं दी है अभी तक, जैसे सर्विस दे दोगे तो सेट ऑफ हो जाएगा। Is it clear? तो ये अभी एक इफेक्ट चले जाता है, सब्सक्रिप्शन में से माइनस करना पड़ता है, और एक होता है तुम लोग का लायबिलिटी में। अभी जिससे पैसा आना बाकी है, जिससे पैसा आना बाकी है, जिसके पांच सौ रुपए, तो एक हो जाएगा सब्सक्रिप्शन में ऐड करेंगे, अभी आना बाकी है ना तो किधर आएगा, किधर आएगा, असेट्स में आएगा। Is it clear? Depreciate furniture by eight percent, ठीक है, एट परसेंट डेप्रिशिएट करना है फर्नीचर। तो फर्नीचर परचेस किया देखो आठ आठ हजार का, उसके ऊपर आपको पास करना है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी उन्होंने डेट नहीं दिया है तो पूरे साल का ही ले लेना। Is it clear? Fifty percent entrance fee should be capitalise, तो ये फिफ्टी परसेंट एंट्रेंस फी जो है ये क्या है तुम्हारी, कैपिटलाइज करनी है तुम लोग को। Is it clear? तो फिफ्टी परसेंट इनकम में दिखेगा और फिफ्टी परसेंट लायबिलिटी में दिखेगा। तो एक होगा तुम्हारा एंट्रेंस फी में से माइनस होगा फिफ्टी परसेंट और दो फिफ्टी परसेंट किधर चले जाएगा, लायबिलिटी में चले जाएगा। Is it clear? और कैपिटल फंड दिया है मतलब आपको ओल्ड बैलेंस शीट बनाने की जरूरत नहीं है। ये एक ऐसी एडजस्टमेंट है, एडजस्टमेंट नहीं वो इन्फॉर्मेशन है एक्चुअली। तो ये इन्फॉर्मेशन जो है आप लोग की, ये क्या है, सिंगल इफेक्ट है, ये किधर जाएगा, सिर्फ आपका लायबिलिटी में कैपिटल के नाम पे दिखेगा। तो क्वेश्चन में सरप्लस हुआ तो कैपिटल में ऐड कर देना, क्वेश्चन में डेफिशिएट हुआ तो कैपिटल से लेस कर देना। Is it clear? तो आज का lecture यहाँ पे कंक्लूड हो जाता है तुम लोग का, ठीक है। नेक्स्ट lecture में हम लोग जो मॉड्यूल मेरे बुकलेट में चार क्वेश्चन है वो लोग हम सॉल्व करेंगे। Is it clear? चलो ठीक है, और ये वाला क्वेश्चन होमवर्क में सॉल्व करके आना है, ठीक है। चलो bye bye, see you guys in the next lecture जो कि कल होगा। Bye bye.